हालात ठीक नहीं है,
रिवाइज किए हैं
रिवाइज़ किए हैं, पढ़े नहीं हैं,
मतलब पढ़ के रिवाइज।
पढ़ के रिवाइज़ किए हैं। आज हम पहुंच गए लेक्चर नंबर 90 में। और सुना है अब आप लोगों के पास पोर्टल की एक्सेस भी है।
बाकी कसूर हमारा दो दो लेक्चर इकट्ठे।
आज जाके काम करना है, देखना है इन 90 में से हर लेक्चर के साथ चैप्टर, टॉपिक सब कुछ मेंशन है। तो आज जाके आपने सिर्फ ये देखना है कि इन 90 में से कितने लेक्चर्स आपके प्रिपेयर हैं, क्योंकि हर लेक्चर के साथ चैप्टर भी लिखा हुआ है, टॉपिक भी लिखा हुआ है, और आइडेंटिफाई करने कितने आपके प्रिपेयर नहीं हैं, और फिर देखना ये कैसे करने हैं। हाँ, इधर पेपर रात करने हैं, अभी जुलाई में ही सारे कंप्लीट करने हैं, नहीं नेक्स्ट मंथ में हमने करने हैं, कब करने हैं, वो कोई प्लान प्रिपेयर करना है कि अगर नहीं किया तो पेपर तो गया। और रिपोर्ट की हम बातें कर रहे थे, छोड़ो हम अच्छी अच्छी बातें करते हैं, सिलेबस ख़त्म करवा तो जी क्या मसला है, प्रिपेयर हमने करना है, हमें पता है कैसे करते हैं, लास्ट टाइम भी हमने किए थे और सारे पेपर पास कर लिए थे। हम्म? क्या बोला ना? ऑडिट रिपोर्ट की हमने बातें की, ऑडिट रिपोर्ट की टाइप्स हमने कवर कर ली, कि सिचुएशन में कौन सी रिपोर्ट देते हैं ये भी हमने बात कर ली। हम बातें कर रहे थे एक ऑडिट रिपोर्ट के अंदर होता क्या, ऑडिट रिपोर्ट के कंटेंट्स डिस्कस कर रहे थे और I S A 700 standard worded unmodified report के हम कंटेंट डिस्कस कर रहे थे। तो क्या कंटेंट्स थे? Title independent auditor report, addressee mainly किसको होती है, शेयर होल्डर ऑफ the company को। हाँ, अगर कंपनी के कि दो चार तो गवर्नेंस को देनी है, किसी और को देनी है, फिर उसके अकॉर्डिंगली भी हो सकती है, नॉर्मली शेयर होल्डर मेंबर्स को। और उसके बाद ओपिनियन पैराग्राफ जिसमें हम ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं, दो बातें करते हैं कि financial statement true and fair हैं या नहीं, अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड प्रिपेयर की गई नहीं की गई। और साथ एक इंट्रोडक्शन पैराग्राफ में हम बताते हैं कि कंपनी जिसकी हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑडिट कर रहे हैं उसका नाम क्या है, उसका ईयर एंड क्या है, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के कंपोनेंट्स के नाम भी हम बताते हैं जो हमने ऑडिट किए हैं। उसके बाद आता है बेसिस फॉर ओपिनियन पैराग्राफ। अगर हम कंपनी की फेवर में ओपिनियन दे रहे हैं तो इसमें तीन बातें करेंगे कि हमने काम एज पर I S as किया है, हमने अपनी इंडिपेंडेंस को थ्रू आउट the audit जो है वो मेंटेन रखा है, और हमारी ओपिनियन जो है वो बेस्ड है on sufficient and appropriate audit evidence. हाँ, अगर ओपिनियन कंपनी के अगेंस्ट दे रहे हैं तो फिर इन तीन बातों के अलावा पांच बातें हमने और बताना होती हैं। मैटर जिसकी बेस पर हमने ओपिनियन क्वालिफाई की है वो मैटर क्या है। सपोज कंपनी ने एसेट की डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड नहीं की तो मैटर क्या है, डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड नहीं की गई। कोई स्टैंडर्ड इन्वॉल्व है तो स्टैंडर्ड का रेफरेंस देते हुए बात करनी है, स्टैंडर्ड क्या कहता है और कंपनी ने क्या नहीं किया। तो बात करेंगे per I A 16 all non current asset should be depreciated over its useful life, जो कंपनी ने नहीं की। क्वांटिफिकेशन, कितनी अमाउंट की स्टेटमेंट में डेप्रिसिएशन कितनी बनती थी वो भी कैलकुलेट करेंगे।
क्या कहना? उसका इफेक्ट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है, मीन कौन सा अकाउंट बैलेंस कितनी कितनी अमाउंट से इफेक्ट हो रहा है, तो वो भी हम बताएंगे। मीन इसे ये एसेट जो है नॉन करंट एसेट में सपोज लैंड एंड बिल्डिंग की नहीं चार्ज की तो लैंड एंड बिल्डिंग इतने से ओवर स्टेटेड है, एक्सपेंसेस इतने से अंडर स्टेटेड हैं और प्रॉफिट इतने से ओवर स्टेटेड है। और पांचवी चीज़ जस्टिफिकेशन देनी है किस चीज़ की कि हमने अगर मैटर को मटीरियल कंसीडर किया है तो कैसे ये मटीरियल है, हमें कितने परसेंट ऑफ प्रॉफिट या टोटल एसेट है, और अगर हम कह रहे हैं परवेसिव मिसस्टेटमेंट है तो मैटर कैसे परवेसिव है उसकी जस्टिफिकेशन देंगे। कहाँ पे? बेसिस फॉर ओपिनियन पैराग्राफ में। हाँ, अगर कंपनी की फेवर में है तो तीन ही बातें करनी है, लेकिन अगर कंपनी के अगेंस्ट है तो फिर तीन के साथ पांच एक्स्ट्रा बातें हमने करनी है, मैटर भी, स्टैंडर्ड भी, क्वांटिफिकेशन अमाउंट भी, इफेक्ट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी और justification of materiality and pervasiveness भी। जिसके बाद हमारे पास आता है क्या, की ऑडिट मैटर। अभी ये गोइंग कंसर्न और एम्फेसिस मैटर ये दो रोक के, इनकी अभी हम बात नहीं कर रहे। उसके बाद क्या आता है, की ऑडिट मैटर, कैम, मीन वो मैटर जो ड्यूरिंग ऑडिट हमारे लिए की थे, क्या हो सकते हैं, हाई रिस्की एरियाज, सिग्निफिकेंट या material account balances, areas where judgement is involved and areas where expert knowledge is required. तो क्या है कि ऑडिट मैटर हमने क्या करना है, ऑडिट रिपोर्ट में अंडर the head की ऑडिट मैटर उनको एक्सप्लेन करना है। क्या एक्सप्लेन करना है, तीन चीज़ें एक्सप्लेन करनी है। मैटर की हेडिंग बताना है कि क्यों की था हमारे लिए ड्यूरिंग ऑडिट, इन वही चार में से कोई रीज़न, और साथ ऑडिट अप्रोच। ऑडिट अप्रोच में क्या बताना है, तीन चीज़ें, हमने जो प्रोसीजर परफॉर्म किए, उनके जो रिजल्ट्स निकले और हमारी जो ऑब्जर्वेशन है उनके बारे में, कंक्लूजन जो है उनके बारे में, वो भी। क्या कहला। उसके बाद हमारे पास आएगा, नहीं कैम की बात करनी है और थोड़ी सी, कैम के फ़ायदे क्या हैं, ट्रांसपेरेंसी मीट होगी, बेटर इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग होगी, ऑडिटर की क्वालिटी ऑफ ऑडिट इंप्रूव करने में हेल्प मिलेगी। कहाँ पे कैम नहीं देना, अनलिस्टेड कंपनी के लिए, स्मॉल कंपनी है जिसके अकाउंट बैलेंस मिनिमल है, मीन छोटे छोटे हैं, डिस्क्लेमर या एडवर्स ओपिनियन की सूरत में कैम नहीं देना। ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास आएगा अदर इंफॉर्मेशन पैराग्राफ, जिसमें हमने other information in the annual reports की बात करनी है, अदर मैटर में नहीं, इसकी बात कहाँ पे करनी है, अदर इंफॉर्मेशन पैराग्राफ में। और तीन बातें करनी है कि इस अदर इंफॉर्मेशन को रीड करना, रिव्यू करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर I S A 720, audit नहीं करना, हमारी ऑडिट ओपिनियन इसकी बेस पर इन्फ्लुएंस नहीं होती, और अगर अदर इंफॉर्मेशन ठीक है तो हम कहेंगे there is no material misstatement other information, और अगर ठीक नहीं है तो there is material misstatement other information, और वो क्या मिसस्टेटमेंट है, क्या गलत बात वहाँ पे लिखी है, वो फिर यहाँ पे हाईलाइट करेंगे। यहाँ तक कंटेंट्स हमने प्रीवियस क्लास में कवर कर लिए थे। उसके बाद एक पैराग्राफ आएगा, इसे नाम दिया जाता है मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ।
कि ऑडिट रिपोर्ट के अंदर हम मेंशन करेंगे कि कंपनी की मैनेजमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। क्यों ये पैराग्राफ यहाँ पे दे रहे हैं हम, क्या वजह बनी? एक्सपेक्टेशन गैप को कवर करने के लिए कि जनता ये ना समझ बैठे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमने बनाई है। नहीं तो हम बात करेंगे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना अकॉर्डिंग टू AFRF किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट की। जनता ये ना समझ बैठे कि इंटरनल कंट्रोल सिस्टम हमने इंप्लीमेंट किया है, नहीं, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम इंप्लीमेंट करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट की। और मैनेजमेंट की एक स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वो क्या थी? कंपनी की गोइंग कंसर्न को असेस करके क्या करना, उसके अकॉर्डिंगली फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करना। तो ये तीन मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी में हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। उसके बाद हम मेंशन करेंगे ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? एक तो पर I S as काम करना, अपनी बोंगियाँ नहीं मारना, अपनी मनमर्जी नहीं करना। मीन जनता ये ना समझ बैठे कि हम पता नहीं क्या क्या काम करते हैं, नहीं, जो स्टैंडर्ड कहते हैं वही करते हैं। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? टू एक्सप्रेस अश्योरेंस। कौन सी assurance? Reasonable assurance, absolute mean guarantee नहीं, ताकि जनता ये ना समझ बैठे कि हम कह रहे हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट ट्रू एंड फेयर है तो गारंटी या नहीं, गारंटी नहीं, क्या हम देते हैं? रीजनेबल अश्योरेंस देते हैं। और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी में ना अपने काम से थोड़ी सी बातें करेंगे कि हम क्या करते हैं, रिस्क ऑफ मटीरियल स्टेटमेंट आइडेंटिफाई असेस करते हैं प्लानिंग स्टेज पे, हम इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को इवैल्यूएट करते हैं, 100% टेस्टिंग नहीं करते, क्या करते हैं, sufficient appropriate audit evidence obtain करते हैं। कंपनी की मैनेजमेंट की जो अकाउंटिंग पॉलिसीज उन्होंने अप्लाई की हैं उसकी रीजनेबलनेस को हम असेस करते हैं कि वो रीजनेबल है या नहीं है। कोई एस्टीमेट जजमेंट की बेस पर मैनेजमेंट ने फिगर लिखी है तो हम देखते हैं वो जजमेंट एस्टीमेट भी रीजनेबल है या नहीं है। गोइंग कंसर्न को असेस करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट की, तो हम क्या करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं management assessment of going concern. During audit कोई वीकनेसेस मिलती है तो क्या करते हैं, कंपनी के मैनेजमेंट को रिपोर्ट भी करते हैं। सो I S A के अकॉर्डिंगली काम करना, रीजनेबल एश्योरेंस देना, रिस्क ऑफ मटीरियल स्टेटमेंट आइडेंटिफाई असेस करना, कंट्रोल सिस्टम को इवैल्यूएट करना, sufficient appropriate audit evidence obtain करना, अकाउंटिंग एस्टीमेट्स की रीजनेबलनेस को चेक करना, गोइंग कंसर्न असेसमेंट को इवैल्यूएट करना, वीकनेसेस मैनेजमेंट को रिपोर्ट करना थ्रू लेटर ऑफ वीकनेसेस। ये कोई 5-7 रिस्पॉन्सिबिलिटीज कहाँ पे मेंशन की जाती हैं, ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ में। अगेन किस लिए, एक्सपेक्टेशन गैप को कवर करने के लिए।
ये तो कॉपी पेस्ट ही होगा ना, ठीक है, बार बार इसमें तो कोई चेंज नहीं होगा।
ये कॉपी पेस्ट, कॉपी पेस्ट ही होता है, इसमें कोई चीज़ नहीं। जिसके बाद हमारे पास एक पैराग्राफ आता है other responsibility paragraph. Other responsibility mean some time कोई कंट्री का लॉ कहता है कि आपने ये ये चीज़ें भी ऑडिट रिपोर्ट में हाईलाइट करनी है। कुछ कंट्रीज में कहते हैं लॉ, कुछ कंट्री में नहीं कहते, तो फिर कहाँ पे हाईलाइट की जाएंगी, अदर रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ में, जिसमें पाकिस्तान में कंपनी लॉ कहता है कि आपने क्या करना है, ऑडिट रिपोर्ट के अंदर चार चीज़ें हाईलाइट करनी है।
क्या चार चीज़ें हाईलाइट करनी है कि कंपनी ने प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो हैं वो मेंटेन किए हुए हैं। हाईलाइट करना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो according to maintain books of accounts prepare की गई हैं। हाईलाइट करना है कि अगर कोई इन्वेस्टमेंट हुई है कंपनी में या कोई एक्सपेंडिचर हुए हैं तो for the purpose of company हुए हैं। और चौथी चीज़ क्या थी? Zakat has been deducted according to Zakat and Ushr Ordinance 1980 and deposited into Central Zakat Fund. ये चार चीज़ें यहाँ पे अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी में एज पर कंपनी लॉ हमें जो है वो हाईलाइट करनी है। क्यों? लीगल रिक्वायरमेंट है पाकिस्तान की कि पाकिस्तान में जब भी कोई ऑडिट रिपोर्ट देनी है तो उसमें ऑडिट रिपोर्ट के अंदर एज पर कंपनी लॉ ये चार चीज़ें हाईलाइट करनी है कि कंपनी ने proper books of accounts maintain किए हुए हैं, financial statements according to maintain books of accounts prepare की गई हैं, investment made expenditure incurred is for the purpose of the business है, और ज़कात डिडक्ट की गई है according to Zakat and Ushr Ordinance 1980 और सेंट्रल ज़कात फंड में डिपॉजिट की गई है। हमने कहीं पे चैप्टर वन कंपनी एक्ट में ये चीज़ें पढ़ी थी चार, क्या ख्याल है? हाँ, कुछ कंट्रीज में ऐसी कोई लीगल रिक्वायरमेंट नहीं आती, पैराग्राफ नहीं आएगा। उसके बाद क्या है? इंगेजमेंट पार्टनर मीन फर्म का नाम, फर्म का एड्रेस और इंगेजमेंट पार्टनर के साइन जो रिपोर्ट साइन कर रहा है। हमारी ऑडिट रिपोर्ट होती है फर्म की तरफ से, और फर्म की तरफ से साइन कौन करता है? फर्म का रिप्रेजेंटेटिव, और वो कौन होता है? Engagement partner. Mean engagement partner का नाम सिग्नेचर होंगे और फर्म का नाम और एड्रेस होंगे। जिस पार्टनर ने साइन किया उसका नाम, उसके सिग्नेचर और साथ फर्म का नाम और फर्म का एड्रेस भी होगा कि फर्म कौन सी ऑफिस ने ये रिपोर्ट दी है। उसके बाद क्या होगा? Date the report is sign, date the report is sign mean partner का नाम सिग्नेचर आगे, फर्म का नाम एड्रेस आगे और date the report is assign. और ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऑलवेज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अप्रूव होने के बाद वाली डेट होनी चाहिए, क्योंकि हमारी ऑडिट रिपोर्ट होती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे, तो पहले डायरेक्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अप्रूव करेंगे, उसके बाद हमारी ऑडिट रिपोर्ट साइन होती है। आइदर उसी डेट में भी हो सकती है, ज़्यादा बेस्ट क्या है कि उससे कोई बाद वाली डेट होनी चाहिए। कभी भी ये डेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अप्रूव होने से पहले वाली डेट नहीं होनी चाहिए। क्यों? ऑडिट रिपोर्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे है, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स डायरेक्टर अप्रूव करेंगे तो उससे अगले दिन हम क्या करेंगे? ऑडिट रिपोर्ट साइन करेंगे। सो कंटेंट को देखें तो क्या आ गया हमारे पास? Title, addressee, opinion, basis और opinion, key audit matter, other information, management responsibility, auditor responsibility, other reporting requirement, name signature of engagement partner, name address of a firm और date the report is assign. ये क्या है? कंटेंट्स हैं एक स्टैंडर्ड वर्डेड अनमॉडिफाइड रिपोर्ट के। अब बात करते हैं कि अगर रिपोर्ट के अंदर इंफेसिस ऑफ मैटर आना है तो वो कहाँ पे आना है, और अगर अदर मैटर आना है तो वो कहाँ पे आना है। इंफेसिस ऑफ मैटर अगर आएगा तो कहाँ पे आएगा? कैम से पहले आएगा।
मीन बेसिस फॉर ओपिनियन के बाद और कैम से पहले आएगा emphasis of matter. Other matter कहां पे आएगा? अदर रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट के साथ, आइदर उससे पहले या उसके बाद। एम्फेसिस मैटर कहां पे आएगा? कैम से पहले। अदर मैटर कहां पे आएगा? अदर रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट के साथ, उससे पहले या उसके बाद। एक रिपोर्ट में एम्फेसिस मैटर, अदर मैटर दोनों हो सकते हैं। अगर दोनों हैं तो फिर ये दोनों इकट्ठे आएंगे, आइदर बोथ बिफोर कैम या बोथ आफ्टर कैम। लेकिन अगर सिर्फ एम्फेसिस मैटर है तो वो फिर कहां पे आएगा? कैम से पहले। सिर्फ अदर मैटर है तो वो कहां पे आएगा? अदर रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट से पहले या बाद में। और जब एम्फेसिस मैटर अदर मैटर दोनों आएंगे एक रिपोर्ट में, क्यों? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर वाला भी कोई मैटर हाईलाइट करना है, कोई और मैटर भी आपने अदर देन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी हाईलाइट करना है, फिर दोनों आएंगे तो फिर दोनों इकट्ठे आएंगे, आइदर बोथ बिफोर कैम या बोथ आफ्टर कैम इकट्ठे आएंगे। ये नहीं कि एक आप यहाँ पे कैम से पहले दे दो, एक अदर रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट के बाद दे दो, ऐसे नहीं हो सकता फिर। हाँ, पहले एम्फेसिस मैटर होगा, उसके बाद अदर मैटर होगा। तरतीब पहले एम्फेसिस मैटर फिर अदर, और जब दोनों हैं तो इकट्ठे आएंगे। अकेला अकेला है तो एम्फेसिस मैटर कैम से पहले आएगा, अदर मैटर अकेला देना है तो कहाँ पे आएगा? अदर रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट से पहले। ये बात में ये बात समझ आती। अब अगर एक मैटर हमने एम्फेसिस ऑफ मैटर में हाईलाइट किया तो मैटर की ऑडिट मैटर भी होगा। क्या कहला है? एक मैटर शेयर होल्डर के पॉइंट से इंपॉर्टेंट है तो ऑडिट पॉइंट से भी इंपॉर्टेंट होगा ना, जिसकी हमने बाकायदा डिटेल में वेरिफिकेशन की होगी। तो जब उसको एम्फेसिस ऑफ मैटर में लिख दिया तो क्या कैम में भी उसे लिखना है? नहीं लिखना, कैम में रिपीट नहीं करना। ये बात समझ आती है। अगर कोई मैटर जिसकी बेस पर हमने ओपिनियन क्वालिफाई किया है तो कहां पे एक्सप्लेन करना है? बेसिस फॉर ओपिनियन पैराग्राफ में। ऑडिट पॉइंट ऑफ से की भी होगा तो क्या उसे भी कैम में लिखना है? नहीं, उसके अलावा कोई की ऑडिट मैटर है तो कैम में लिखना है। मीन एक चीज़ अगर बेसिस ऑफ ओपिनियन में लिख दी है या एम्फेसिस मैटर में लिख दिया है तो उसको कैम में रिपीट नहीं करना। एक चीज़ अदर मैटर में लिख दी है तो उसको भी कैम में रिपीट नहीं करना। एग्जामिनर पूछ सकते हैं what is the difference between emphasis of matter and key audit matter. Emphasis matter क्या है? Matter significant important from shareholder point of view. Key audit matter क्या है? Matter significant important from audit point of view. क्या कहना है? एम्फेसिस ऑफ मैटर में हम सिर्फ मैटर को हाईलाइट करते हैं, रेफरेंस देते हैं, उसकी कोई ऑडिट अप्रोच नहीं बताते। मीन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कौन सा मैटर है, कहाँ पे है, क्या डिस्क्लोजर है उसका, सिर्फ वो रेफरेंस देते हैं, हाईलाइट करते हैं, ऑडिट अप्रोच नहीं बताते। जबकि की ऑडिट मैटर में हम मैटर हाईलाइट भी करते हैं, साथ अपनी ऑडिट अप्रोच भी बताते हैं। क्या कहना? एम्फेसिस ऑफ मैटर सिर्फ अनक्वालिफाइड ओपिनियन के साथ आएगा, जबकि कैम हर ऑडिट रिपोर्ट में आएगा, इवन ओपिनियन क्वालिफाई करते हुए भी आएगा।
बात समझ आती? एम्फेसिस ऑफ मैटर के थ्रू रिपोर्ट मॉडिफाई होती है, क्यों एक्स्ट्रा पैराग्राफ ऐड कर रहे हैं, जबकि कैम के थ्रू रिपोर्ट मॉडिफाई नहीं होती, वो क्या है, परमानेंट कंपोनेंट है ऑडिट रिपोर्ट का। तो तीन चार डिफरेंसेस बता सकते हैं। एम्फेसिस मैटर शेयर होल्डर के पॉइंट से इंपॉर्टेंट मैटर, की ऑडिट मैटर ऑडिटर के पॉइंट से इंपॉर्टेंट मैटर। एम्फेसिस मैटर में हम सिर्फ मैटर को रेफर करते हैं, हाईलाइट करते हैं, ऑडिट अप्रोच नहीं बताते, जबकि की ऑडिट मैटर में हम साथ ऑडिट अप्रोच भी बताते हैं। एम्फेसिस मैटर अनक्वालिफाइड ओपिनियन के साथ आता है, जबकि कैम क्वालिफाइड ओपिनियन के साथ भी आ सकता है। क्या कहना, एम्फेसिस मैटर के थ्रू रिपोर्ट मॉडिफाई होती है, जबकि CAM standard wording unmodified report में भी होता है, मीन परमानेंट कंपोनेंट है और रिपोर्ट का। जी, यहाँ तक बातें समझ आती हैं। ये एक बीच में गोइंग कंसर्न का पैराग्राफ है, इसको होल्ड करके रखना है, इसकी हम नेक्स्ट चैप्टर में बात करेंगे। आएगा यहाँ पे, कब आएगा, क्यों आएगा, इसकी नेक्स्ट चैप्टर में बात करेंगे। परमानेंट ये कंपोनेंट नहीं है। सो, अगर हमने बात करनी है कि एक क्वालिफाइड रिपोर्ट के क्या कंटेंट्स हो सकते हैं, तो वही जो स्टैंडर्ड वर्डिंग रिपोर्ट के कंटेंट्स हैं, title, addressee, opinion, basis for opinion, key audit matter, other information, management responsibility, auditor responsibility, other reporting requirement, auditor name, signature, firm address और डेट। सिर्फ दो चीज़ें डिफरेंस होंगी क्वालिफाइड रिपोर्ट में, और वो क्या है, ये ओपिनियन और बेसिस फॉर ओपिनियन की हेडिंग के नाम। कि अगर हम कंपनी की फेवर में ओपिनियन देने जा रहे हैं, अनक्वालिफाइड ओपिनियन, तो इसका नाम क्या है, auditor's opinion, basis for auditor's opinion. अगर हम क्वालिफाइड रिपोर्ट देने जा रहे हैं विद एक्सेप्ट फॉर ओपिनियन, तो इस पैराग्राफ की हेडिंग का नाम हो जाएगा क्या, qualified opinion, basis for qualified opinion. Adverse report देने जा रहे हैं तो इसका नाम क्या हो जाएगा, adverse opinion, basis for adverse opinion. Disclaimer report देने जा रहे हैं तो इसका नाम क्या हो जाएगा, disclaimer opinion, basis for disclaimer of opinion. बाकी सारे कंटेंट्स यही रहेंगे। हाँ, यहाँ पे आके फिर हम पांच बातें और एक्स्ट्रा भी करेंगे बेसिस फॉर ओपिनियन में। क्या करा, इधर स्टैंडर्ड वर्डिंग को चेंज कर देंगे, गिव को हम क्या कर देंगे, do not accept for this give to and fair. बात समझ आती। और क्वालिफाइड ओपिनियन के साथ एम्फेसिस मैटर कभी भी नहीं आएगा। Other matter in some extent आ सकता है कि ओपिनियन क्वालिफाई कर दी और पिछले साल के ऑडिटर आप नहीं थे, तो वो चीज़ अदर मैटर के थ्रू हाईलाइट भी करनी है कि previous year financial audited by any other firm. Emphasis matter कभी भी क्वालिफाइड ओपिनियन के साथ नहीं आएगा, ऑलवेज अनक्वालिफाइड ओपिनियन के साथ आएगा। ये बात समझ आती। कभी भी ओपिनियन क्वालिफाई करते एम्फेसिस मैटर नहीं आएगा, अदर मैटर भी नहीं आएगा, इन सम केसेस आ सकता है।
ये बात समझ आई? क्वालिफाइड रिपोर्ट के कंटेंट्स की बात आ जाए तो इनकी सिर्फ हेडिंग के नाम चेंज हो जाएंगे, बाकी सारे वही रहेंगे। एम्फेसिस मैटर आना है तो आएगा, वरना नहीं आएगा। अदर मैटर की ज़रूरत है तो आएगा, वरना नहीं आएगा। हाँ, key audit matter, other information, management responsibility, auditor responsibility, ये हर रिपोर्ट के अंदर होने ही होने हैं। आइए अब हम एक ऑडिट रिपोर्ट को पढ़ने की कोशिश करते हैं कि ऑडिट रिपोर्ट के अंदर वर्डिंग क्या होती है। पेज 106 पे हमें एक ऑडिट रिपोर्ट मिलेगी। इसके कंटेंट्स देखने जा रहे हैं हम और इसकी वर्डिंग पढ़ने जा रहे हैं। जी कंटेंट देखिएगा, इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट, ये क्या है? Title, to shareholder of ABC company, addressee, report on the audit of the financial statements, opinion paragraph आ गया। क्या लिखा गया है? We have audited the financial statements of ABC company, company का नाम आ गया, which comprise the statement of financial position as at that date, year end आ गया, and the statement of comprehensive income, statement of changes in equity, statement of cash flow for the year ended, and the notes to the financial statements including a summary of significant accounting policies. तो financial statements के components के नाम आ गए जो हमने ऑडिट किया है, पांचों के पांचों कंपोनेंट। और उसके बाद क्या आ गया? Opinion. In our opinion the accompanying financial statements present fairly in all material respects. मतलब क्या हुआ? Give true and fair view या are free from material misstatement, are give true and fair view of financial position of the company as at that date and of its financial performance and cash flow for the year ended in accordance with IFRS। और दूसरी बात भी कर दी कि according to IFRS prepare भी। उसके बाद आ गया बेसिस फॉर ओपिनियन, क्योंकि कंपनी की फेवर में ओपिनियन है तो सिर्फ तीन ही बातें होंगी। We conducted our audit in accordance with ISAs. Our responsibility under those standards are further described in auditor's responsibility for the audit of the financial statement section of our report. और हमने क्या क्या किया है वो further auditor responsibility paragraph में मिल जाएगा। We are independent of the companies in accordance with the International Ethical Standard Board for Accountants Codes of Ethics for Professional Accountant IESBA codes, together with the ethical requirement that are relevant to our audit of the financial statements in jurisdiction. We have fulfilled our other ethical responsibilities in accordance with the requirement of IESBA code. Mean हमने अपनी इंडिपेंडेंस को मेंटेन रखा है और IESBA के कोड्स ऑफ एथिक्स को फॉलो किया। दो बातें होगी। तीसरी क्या थी? सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस की बेस पर ओपिनियन दे रहे हैं। So we believe that the audit evidence we have obtained is sufficient appropriate to provide a basis for our opinion. तीन बातें करनी। Key audit matter, key audit matter are those matters that in our professional judgment were of most significant in our audit of the financial statements of the current period.
These matters were addressed in the context of our audit of the financial statements as a whole and informing our opinion thereon, and we do not provide a separate opinion on these matters. Mean auditor ये ना समझ बैठे कि हम कोई एक मैटर हाईलाइट कर रहे हैं, ऑडिट अप्रोच बता रहे हैं तो हम उसके ऊपर सेपरेट ओपिनियन दे रहे हैं। नहीं, ओपिनियन हमारी पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर एज ए होल ही होती है, लेकिन ये वो मैटर है जो ड्यूरिंग ऑडिट हमारे लिए क्या थे, सिग्निफिकेंट थे, इंपॉर्टेंट थे। हाँ, वो क्या होंगे वो फिर आगे हम हर एक की हेडिंग दे के नीचे एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद आ गया मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ। तीन बातें करनी थी, financial statements as per IFRS बनाना, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम इंप्लीमेंट करना और गोइंग कंसर्न अजम्पशन को असेस करना। So management is responsible for the and fair presentation of financial statements in accordance with IFRS and for such internal controls as management determines is necessary to enable the preparation of financial statements and are free from material misstatement whether due to fraud or error. Mean financial statements banana according to standard and fair बनाना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट, और वो बनाने के लिए इंटरनल कंट्रोल सिस्टम करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट की। In preparation of financial statements, management is responsible for assessing the company's ability to continue as a going concern, disclosing as applicable matter relating to going concern and using the going concern basis for accounting unless management either intends to liquidate the company or to cease operation or has no realistic alternative to do so. Mean अगर कंपनी लिक्विडेट नहीं हो रही, चल रही है, तो गोइंग कंसर्न अजम्पशन पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना भी किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट की। Those charged with governance are responsible for overseeing the company's financial reporting process, और कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्टिंग प्रोसेस ओवरसी करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ऑडिटर की नहीं, मैनेजमेंट की भी, दो चार्ज विद गवर्नेंस की। अब आ गया ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ, जहाँ से हमें कोई छः सात लाइनें या वर्ड अंडरलाइन करने हैं ताकि अगर एग्जामिनर पूछे तो हम लिख सकें क्या क्या इस पैराग्राफ में होता है। Our objective is to obtain reasonable assurance, तो पहली बात तो ये अंडरलाइन करें, रीजनेबल एश्योरेंस हम इसमें मेंशन करते हैं। एक्सपेक्टेशन गैप को कवर करने के लिए हम कोई गारंटी शरंटी नहीं दे रहे। About whether the financial statements as a whole are free from material misstatement, whether due to fraud or error, and to issue an auditor's report that indicate our opinion. Reasonable assurance is a high level of assurance but is not a guarantee that an audit is conducted in accordance with ISAs. तो हमने ऑडिट किया एज पर ISAs, ये भी हमने हाईलाइट करना है। Will always detect a material misstatement when it exists. Misstatements can arise from fraud and error and are considered material if individually or in aggregate. They could reasonably be expected to influence the economic decision of user taken on the basis of these financial statements.
As part of our audit in accordance with ISAs, we exercise professional judgment and maintain professional skepticism throughout the audit. तो ये भी हम मेंशन करेंगे कि हम अपनी प्रोफेशनल जजमेंट अप्लाई करते हैं और throughout the audit professional skepticism in critical nature को भी मेंटेन रखते हैं। We also identify and assess the risk of material misstatement, ये भी हाईलाइट करें ज़रा, identify and assess the risk of material misstatement of the financial statements, whether due to fraud or error, design and perform audit procedure responsive to those risks to obtain audit evidence that is sufficient and appropriate to provide a basis for our opinion. तो sufficient appropriate audit evidence को भी underline करें। The risk of not detecting a material misstatement resulting from fraud is higher than one for resulting from error, as a fraud may involve collusion, forgery, intentional omission, misrepresentation or other overriding of internal control. Obtain an understanding of internal control. तो हम क्या करते हैं, कंट्रोल सिस्टम की अंडरस्टैंडिंग भी लेते हैं। Relevant to the audit in order to design audit procedures that are appropriate in the circumstances, but, uh, not for the purpose of expressing an opinion on effectiveness of control system. Mean हम internal control पे opinion नहीं देते, ये भी इसमें मेंशन करेंगे। सिर्फ हम क्या करते हैं, उसको इवैल्यूएट करते हैं, उस पर ओपिनियन नहीं देते। Evaluate the appropriateness of accounting policies used and reasonableness of accounting estimate and related disclosure made by management. ये भी हाईलाइट करें, reasonableness of accounting estimate और appropriateness of accounting policies भी हम चेक करते हैं। Conclude on the appropriateness of management use of going concern basis of accounting and based on audit evidence obtained. तो हम क्या करते हैं, going concern assumption को भी क्या करते हैं, evaluate करते हैं। Going concern assumption assess करना मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उस असेसमेंट को इवैल्यूएट करना हम हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। So and based on our audit, uh, evidence obtained, whether a material uncertainty exists relating to events or conditions that may cause significant doubt on company's ability to continue as a going concern. If we conclude that a material uncertainty, mean cash flow issue exists, we are required to draw attention in our audit report to the related disclosure in the financial statements, or if such disclosure are inadequate to modify our opinion. Mean अगर कैश फ्लो इशू प्रॉपर्ली डिस्क्लोज है तो हम उसको हाईलाइट करते हैं फिजिकल मैटर के थ्रू, नहीं प्रॉपर्ली डिस्क्लोज तो फिर हम ओपिनियन क्वालिफाई करते हैं, मॉडिफाई करते हैं। Our conclusion are based on the audit evidence obtained up to the date of auditor's report. However, further events or condition may cause the company to cease to continue as a going concern. Evaluate the overall presentation structure and content of financial statement. हम क्या करते हैं, overall content structure of financial statements, presentation of financial statements को भी evaluate करते हैं, including the disclosure and whether the financial statements reporting the underlying transaction and event in the manner that achieve fair presentation.
We communicate with those charged with governance regarding, among other matters, the uh, planned scope and timing of the audit and significant audit finding, including any significant deficiencies in internal control that we identify during the audit. तो हम क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं कंट्रोल डेफिशिएंसी जो हमने आइडेंटिफाई की, मीन लेटर ऑफ वीकनेसेस भी देते हैं। We also provide those charged with governance with a statement that we have complied with relevant ethical requirement regarding independence and to communicate with them our relationship and other matters that may reasonably be thought to bear on our independence and were applicable related safeguard. Mean हमारी इंडिपेंडेंस पे कोई मसला आता है तो मैंने से डिस्कस करते हैं, क्या सेफगार्ड हम अपना रहे हैं वो भी बताते हैं।
सर ये बेसिस ऑफ ओपिनियन में नहीं बता रहे।
इधर भी बताना उधर भी बताना, इधर थोड़ा ज़्यादा डिटेल में बता रहे हैं। From the matter communicated with those charged with governance, we determine those matters that were of most significant in the audit of financial statement of the current period and are therefore the key audit matter. Mean key audit matter हम highlight करने से पहले मैनेजमेंट को communicate भी करते हैं। We describe these matters in our auditor report unless law or regulation preclude, preclude mean restrict करे public disclosure about the matter or when in extremely rare circumstances, and we determine that a matter should not be communicated in our report because the adverse consequences of doing so would reasonably be expected outweigh the public interest benefit of such communication. Mean जहाँ पे कोई लॉ हमें रिस्ट्रिक्ट करे तो वो मैटर हम as a key audit matter highlight नहीं करते, अदरवाइज हम करते हैं। और उसके बाद आ गया जी report on other regulatory requirement, और अदर रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट में क्या हो सकती हैं बातें थोड़ी देर में पढ़ेंगे। और उसके बाद ऑडिटर नेम, सिग्नेचर किसका, इंगेजमेंट पार्टनर का, फर्म का नाम, फर्म का एड्रेस, और आगे क्या आ गई date the report is sign. तो ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी पैराग्राफ से अगर एग्जामिनर कह दे कि छः सात चीज़ें क्या हाईलाइट करते तो हम बता सकते हैं। तो रीजनेबल एश्योरेंस हम यूज़ करते हैं वर्ड, मीन बताते हैं, गारंटी नहीं दे रहे। एज़ पर I S as काम परफॉर्म करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं रिस्क ऑफ मटीरियल मिसस्टेटमेंट को, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम का नॉलेज लेके इवैल्यूएट करते हैं, sufficient appropriate audit evidence obtain करते हैं, अकाउंटिंग एस्टीमेट्स की रीजनेबलनेस और अकाउंटिंग पॉलिसीज़ की अप्रोप्रिएटनेस को इवैल्यूएट करते हैं, कंपनी की असेसमेंट ऑफ गोइंग कंसर्न को इवैल्यूएट करते हैं, क्या कह रहा है, कंट्रोल डेफिशिएंसीज कम्युनिकेट करते हैं दो चार्ज विद गवर्नेंस को।
दो साल कंट्रोल
बातें छः सात की जा सकती हैं कि ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या आप हाईलाइट करते हो ऑडिट रिपोर्ट के अंदर। जिसे थोड़ा आगे चलें, की ऑडिट मैटर में एक टॉपिक मिलेगा। कैम क्या होता है हम डिस्कस कर चुके हैं। लिस्टेड कंपनीज के लिए आएगा, अनलिस्टेड के लिए ज़रूरी नहीं है। क्या ख्याल है? कैम डिटरमाइन करते वक्त क्या चीज़ें देखनी है, तो चार पांच चीज़ें देखनी है। एक हाई रिस्क की एरियाज कैम होते हैं जहाँ पे सिग्निफिकेंट जजमेंट इन्वॉल्व होती है, अनसर्टेनिटी होती है, वो कैम होते हैं। जिनका इफेक्ट ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या ट्रांजैक्शन जो है वो सिग्निफिकेंट है, mean material account balance CAM होते हैं। जिनके अंदर कॉम्प्लेक्सिटी इन्वॉल्व होती है, सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व होती है। सब्जेक्टिविटी मीन हंड्रेड परसेंट जिन चीज़ों की फिगर नहीं निकाली जा सकती, क्यों, एरियाज कॉम्प्लेक्स हैं, उन्हें भी कैम बोला जा सकता है, लाइक कोई पेंशन फंड्स वगैरह। और क्या है, जहाँ पे कोई स्पेशलाइज्ड नॉलेज चाहिए एक चीज़ की वैल्यूएशन में, तो उन्हें भी क्या बोला जाता है, कैम बोला जाता है। एग्जाम्पल उसने दे दी क्या क्या अकाउंट बैलेंस हो सकते हैं, तो इम्पेयरमेंट ऑफ गुडविल हो सकती है, इंटेंजिबल एसेट्स हो सकते हैं, लैंड बिल्डिंग इन्वेस्टमेंट अगर रीवैल्यूएशन बेसिस पे हैं तो ये कैम हो सकते हैं, डेफर्ड टैक्स एसेट लाइबिलिटीज़ हो सकते हैं, अकाउंटिंग पॉलिसीज़ में कोई चेंज आया है फ्रेमवर्क चेंज होने की सूरत में, तो ये कॉम्प्लेक्स एरियाज कैम हो सकते हैं। कोई एक्विजिशन की है या डिस्पोजल की है ड्यूरिंग the year, तो ये कैम हो सकते हैं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट हो सकती हैं, changes in significant change in business entity, business के स्ट्रक्चर में कोई चेंज आया है, या कोई स्पेशलाइज्ड इन्वेंट्री है जिसकी वैल्यूएशन हमारे लिए क्या हो सकती है कि ऑडिट मैटर हो सकता है। पर्पस क्या? ट्रांसपेरेंसी मीट करना, यूज़र ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को मोर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना कि कौन से की ऑडिट मैटर हमने ड्यूरिंग ऑडिट कैसे चेक किए हैं। साथ आप कह सकते हो एक और भी पर्पस है, ऑडिट की क्वालिटी को इम्प्रूव करना। कैम में क्या चीज़ देनी है, आपने हेडिंग देनी है, बताना है क्यों कैम है, क्या ख्याल है, और क्यों कैम है, वही पांच बातें के अकॉर्डिंगली बताओगे कि आइदर सिग्निफिकेंट है, मटीरियल है, हाई रिस्की है, जजमेंट इन्वॉल्व है, या कोई स्पेशलाइज नॉलेज चाहिए। कहाँ पे कैम नहीं आएगा और कैम में हमने क्या डिस्क्रिप्शन देनी है, तो इंक्लूड करना है reference of the related disclosure in the financial statements, mean उससे रिलेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में डिस्क्लोजर कहाँ पे, ये कहाँ पे ये मैटर लिखा गया है। स्टेट करना है कि क्यों ये कैम है, मीन हमने इसे क्यों हाईलाइट कर रहे हैं। और हमने क्या करना है, ऑडिट अप्रोच में बताना है कि हमने जो प्रोसीजर परफॉर्म किया उसके आउटकम क्या निकले प्रोसीजर परफॉर्म करने के, और हमारी ऑब्जर्वेशन क्या है उन प्रोसीजर से रिलेटेड। और कैम हम ऑडिट रिपोर्ट में हाईलाइट करने से पहले दो चार्टर्ड गवर्नेंस को कम्युनिकेट भी करेंगे, उनको बताएंगे कि हम ये ऑडिट रिपोर्ट के अंदर हाईलाइट करने जा रहे हैं। हाँ, अगर कोई सीक्रेट मैटर हैं जिससे मैनेजमेंट हमें रोकती है तो फिर हमें देखना है कि आइदर हमें फिर ये हाईलाइट करने चाहिए या नहीं करने चाहिए।
जिससे अगर हम आगे चलें, इससे अगर हम आगे चलें तो ये आगे एक रिपोर्ट और दी गई हमें, और ये रिपोर्ट दी गई है अकॉर्डिंग टू रेगुलेशन। मीन एक जो रिपोर्ट हमने पढ़ी अभी तक वो थी as per I S A seven hundred audit report, mean international standard on auditing 700 के अकॉर्डिंगली ऑडिट अप्रोच किया थी, स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंगली। पाकिस्तान में अगर आप ऑडिट कर रहे हो तो पाकिस्तानी लॉ आपको कहता है कि ऑडिट रिपोर्ट के अंदर कुछ चीज़ें आपने डिफरेंटली हाईलाइट करनी है। क्या डिफरेंसेस हैं? एक तो वो चार चीज़ें आपने हाईलाइट करनी है। क्या चार चीज़ें हाईलाइट करनी हैं? ये दी गई हैं। अदर रिपोर्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी में कि कंपनी ने प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो है वो मेंटेन किए हुए हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो according to maintain books of accounts prepare की गई हैं, कि इन्वेस्टमेंट कंपनी में हुई हैं या कोई एक्सपेंडिचर हुए हैं या कंपनी को गारंटी दी है तो for the purpose of business दी गई हैं। ज़कात जो है वो डिडक्ट की गई अकॉर्डिंग टू ज़कात एंड उशर ऑर्डिनेंस 1980 और डिपॉजिट की गई है सेंट्रल ज़कात फंड में। मीन रेगुलेशंस के अकॉर्डिंगली जो ऑडिट रिपोर्ट है उसमें और I S A seven hundred की रिपोर्ट में डिफरेंस क्या है? तो चार तो ये मेन डिफरेंसेस है। बाकी डिफरेंसेस कुछ और भी हैं। क्या डिफरेंसेस हैं? अगर हम आए स्टार्ट से ओपिनियन पैराग्राफ में, तो हम ओपिनियन पैराग्राफ में बात करते हैं कि कंपनी ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं एज़ पर I F R S बनाई हैं, जबकि यहाँ पे हम क्या बात करते हैं कि कंपनी ने financial statements as per standard applicable in Pakistan के अकॉर्डिंग, ये हाईलाइट करते हैं हम। बेसिस फॉर ओपिनियन पैराग्राफ में भी हम बात करते हैं कि एज़ पर I S as हमने ऑडिट किया है, कौन से जो एप्लीकेबल इन पाकिस्तान है। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें मैनुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी की, तो इसमें भी हम बात करेंगे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाई गई हैं as per accounting standard requirement in Pakistan. Auditor responsibility में भी हम बात करेंगे कि हमने जो ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म किया है as per I S As perform किए हैं, कौन से I S as जो एप्लीकेबल इन पाकिस्तान में, जहाँ जहाँ पे भी स्टैंडर्ड की बात आएगी ना वहाँ पे हम बात करेंगे कि एप्लीकेबल इन पाकिस्तान वाले स्टैंडर्ड हमने अप्लाई किए हैं। बाकी जो मेन चार डिफरेंसेस हैं वो ये हैं कि इसमें I S A की रिपोर्ट में और रेगुलेशन की रिपोर्ट में, मीन कंपनी एक्ट की रिपोर्ट में चार मेन डिफरेंसेस ये हैं। और पांचवा डिफरेंस क्या है कि जहाँ पे भी स्टैंडर्ड का रेफरेंस आएगा तो हम साथ मेंशन करेंगे एप्लीकेबल इन पाकिस्तान। बाकी क्या है इस चैप्टर में बातें, होपफुली नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ये जो कंटेंट्स हैं इनके ऊपर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन भी आ सकते हैं, इसके नॉलेज के accordingly examiner scenario based question भी छोटे छोटे टेस्ट कर सकता है। क्या कैसे टेस्ट हो सकता है होपफुली नेक्स्ट क्लास में देखेंगे।
अभी आपने क्या करना है, आज जाके ये कंटेंट्स एक दफ़ा रीड करने और वो ऑडिट रिपोर्ट जो हमने रीड किया उसे एक दफ़ा और रीड करना है ताकि वर्डिंग थोड़ी सी हमारे लिए फेमिलियर हो जाए। रटा नहीं लगाना वर्डिंग को, वर्डिंग फेमिलियर हो जाए, या उसके अंदर जो चार चार पॉइंट हमने हाईलाइट किए हैं वो रटा लगाने कि इसके अंदर मेन चीज़ें हैं क्या क्या। वर्डिंग एज इट इज़ रटा नहीं लगानी, क्यों एग्जामिनर आपको रिपोर्ट प्रोड्यूस करने के लिए नहीं कहेगा। हो सकता है आपको एक रिपोर्ट की वर्डिंग लिख के दे देगा, आपको कहेगा इसके अंदर से मसले हाईलाइट करो, या पूछ सकता है कि इस कंटेंट में ये ये बातें हैं, आप बताएं और क्या क्या बातें हो सकती हैं। तो हर कंटेंट के अगर हम पता होंगी कि इसमें क्या तीन पॉइंट हैं, इसमें क्या सात पॉइंट है, इसमें क्या चार पॉइंट है, तो फिर हम हाईलाइट कर सकेंगे एक रिपोर्ट में से कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं और कौन सी नहीं है। तो इसलिए कंटेंट्स और ऑडिट रिपोर्ट की वर्डिंग एक दफ़ा रीड करके आनी है नेक्स्ट क्लास में, ताकि हमें थोड़ी सी फेमिलियरिटी हो जाए रिपोर्ट की वर्डिंग से। अच्छा, टेस्ट है हमारा कल, कल टेस्ट है हमारा, यस। चैप्टर 11 का टेस्ट रहता है ना आप लोगों का। चैप्टर 12 में अब तक जितना भी पढ़ा है इन ऑडिट रिपोर्ट के कंटेंट्स, उसकी टाइप्स, एक चैप्टर और साथ मिला लें, चलो इतना टेस्ट दे दो कल, कोशिश कर लो, जो 10-12 दिन रह गए पढ़ लो। क्या कह रहा है, हो सकता है ये जो 10-12 दिन में हम पढ़े इसी में से कोई 30 को नंबर का पेपर आ जाए। हाँ, हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि चैप्टर 15 को अगर देखें ना, पिछली मेरे ख्याल से कोई 12-15 अटैम्प्ट से एग्जामिनर ने टेस्ट नहीं किया।